हेलो गाइज, नमस्कार, प्रणाम। मैं Nirbhay Sir एक बार फिर से आप लोगों के लिए लेकर आया हूं मैथ का प्रैक्टिस सेट। आप लोग को पता है कि बिहार पुलिस बिहार दरोगा का जो आने वाला एग्जाम है 2023 में, इसके लिए पूरी जोर शोर से मैं आपके लिए लेके आया हूं क्या, मैथ का प्रैक्टिस सेट। तो आज से हम लोग मैथ का प्रैक्टिस सेट करेंगे और लगा देंगे आग पानी में और बना देंगे सारा मैथ को तूफानी में। ना लेट करेंगे ना वेट करेंगे। एक बार जल्दी जल्दी से Comment Box में Type करके बताओ कि क्या सारे लोग तैयार हो आज का इस मैथ प्रैक्टिस सेट के महासंगम मंच पे? सारे लोग तैयार हो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले प्यारे बच्चे? जल्दी से कमेंट करके बताओ कि yes, are you ready और not my dear students, give me reply in comment box. जल्दी से Comment Box में Type करके बताओ कि क्या तुम लोग मैथ प्रैक्टिस सेट के लिए तैयार हो, और जल्दी जल्दी से ये भी Comment Box में बता देना कि लास्ट जैसे ही होगा तो आप लोग ये भी Type करके बता देना कि किसका कितना सही हुआ है। तो चलिए आज की पहली क्वेश्चन को लेते हैं। देखिए यहां पर साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि आज से हम लोग करने वाले हैं क्या, मैथ का क्या प्रैक्टिस सेट लगाने वाले हैं। तो आज सेट नंबर मैं वन लेके आया हूं। इसी तरीका से जब तक बिहार पुलिस बिहार दरोगा का एग्जाम नहीं होगा बेटा, पूरा का पूरा मैथ का प्रैक्टिस सेट करवाता रहूंगा। तो आज मैं टॉप टेन क्वेश्चन लेके आया हूं जो कि बिहार पुलिस बिहार दरोगा में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जामों में रिपीट हुआ है, उसी टाइप का क्वेश्चन लेके आया हूं। आइए देखते हैं कौन सी क्वेश्चन है मेरे दोस्त। तो देखिए पहला क्वेश्चन लेते हैं। ये देखिए पहला क्वेश्चन है, जल्दी से जवाब दीजिए, इसका आंसर क्या होगा। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से जवाब दीजिए। एकदम जवाब एक मिनट से अंदर आना चाहिए, यानी कि ज्यादा से ज्यादा आपको तीस सेकंड इसमें लगाना है। जल्दी से जवाब दीजिए, what will be the answer of this question. एक व्यक्ति है ना, एक व्यक्ति चौदह सौ रुपया में एक साइकिल क्या करता है, खरीदता है और पंद्रह परसेंट की हानि पर क्या कर देता है, बेच देता है। तो बताइए साइकिल का विक्रय मूल्य क्या होगा, साइकिल का विक्रय मूल्य क्या होगा आपको बता देना है। तो देखो पंद्रह परसेंट हानि पर बेच देता है, पंद्रह परसेंट हानि पर क्या कर दिया, बेच दिया। इसका मतलब सीपी, सीपी कितना होता है, सीपी होता है हंड्रेड परसेंट, सीपी होता है हंड्रेड परसेंट है ना। और क्या किया है, चौदह सौ रुपया में खरीदा है। तो बताओ हंड्रेड परसेंट का मान कितना है, तो आप बोलोगे सर चौदह सौ। तो भाई एक परसेंट का मान कितना होगा, तो एक परसेंट का मान हो जाएगा आपको कितना, चौदह। पंद्रह परसेंट की हानि में बेच रहा है, तो यानी बेचेगा कितना में, एट्टी फाइव में। एक परसेंट का मान चौदह, तो एट्टी फाइव का मान कितना निकाल दो मेरे दोस्त। चौदह पच्चीस सत्तर के शून्य हाथ में सात, और चौदह गुना आठ कितना होता है, एक सौ बारह, एक सौ बारह और सात एक सौ उन्नीस। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो option number B will be the right answer of this question. तो कितने लोगों का ऑप्शन नंबर बी सही था Comment Box में Type करके बता दो। कितने लोगों का ऑप्शन नंबर बी सही आंसर आया है? टाइप करके बताओ मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले प्यारे बच्चे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी है और जल्दी जल्दी से रिप्लाई कर दो Comment Box में कि कितने लोगों का आंसर भी आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस एग्जामों में क्या किए गए हैं, पूछे हुए हैं। चलिए इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, क्या लिखा हुआ है? एक घड़ी 7130 रुपया में बेचा जाता है जिससे 15% का क्या होता है, लाभ होता है। तो इस घड़ी का लागत मूल्य क्या होगा? 15% लाभ होता है। जल्दी से Comment Box में बताइए कि इस क्वेश्चन का क्या आंसर होना चाहिए। A watch is sold for rupees 7130, making a 15% profit. What is the cost price of this watch? बताइए उस घड़ी का क्रय मूल्य क्या होगा, जल्दी से जवाब दीजिए। आइए देखते हैं। 15% लाभ, 15% का मतलब कि 100 का चीज कितने में दोगे, 115 में। इसका रेशियो निकाल दो, 20 पचे 100 और 23 पचे 15 से, यानी कि कितना हो जाएगा 23। ये क्या निकल गया सीपी और ये क्या निकल गया एसपी। अब बताओ क्या दे रखा है, बेचा जाता है यानी कि सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, यानी कि 23 का मान दिया हुआ है 7130। अब यहां से क्या करो, एक का मान निकालो मेरे दोस्त, एक का मान निकालो, तेईस से काटो, तेईस तिया उनहत्तर, बचा कितना दो और तेईस से कम तेईस, एक का मान कितना हो गया 310। हमें क्या निकालना है सीपी, सीपी कितना है 20, एक का मान 310 तो 20 का मान कितना, 20 से गुना कर दो, इकतीस दूना बासठ, इकतीस दूना बासठ पर दो जीरो, यानी उसकी क्रय मूल्य कितनी होगी, उसकी क्रय मूल्य होगी 6200। कितने लोग का, कितने लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा था, Comment Box में टाइप करके बताओ मेरे दोस्त। और इस टाइप के क्वेश्चन आपको बिहार के विभिन्न एग्जामों में देखने को मिलते हैं, है ना। बिहार पुलिस ले लो, बिहार दरोगा ले लो, बिहार के सीजीएल ले लो, जितना भी है मेरे दोस्त, सारे एग्जामों में इस टाइप के क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर में देखने को मिलते हैं। इसलिए मैं आज का जो प्रैक्टिस सेट है इसमें बहुत ही मस्त, जबरदस्त, तंदुरुस्त, एकदम झकास झकास क्वेश्चन लेके आया हूं। आपको ना लेट करना है ना वेट करना है, जल्दी से चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। Comment Box में जरूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहा आपका। ये देखिए क्वेश्चन नंबर तीन है, लिखा है कि if by selling an article for rupees three ninety, है ना, a shopkeeper gains twenty, twenty percent, then the cost price is. यदि किसी वस्तु को तीन सौ नब्बे रुपए में बेचने पर दुकानदार को बीस परसेंट का क्या होता है, लाभ होता है, तो उसकी, उसकी लागत मूल्य क्या है। आपको लागत मूल्य निकालना है, यानी कि कॉस्ट प्राइस निकाल के देना है। बर्बाद कर दो मेरे दोस्त, बर्बाद। चलिए इसको हम लोग क्या करते हैं, बर्बाद कर देते हैं। बर्बाद कैसे करेंगे आइए देखते हैं। हमें बोला गया है कि 20% का प्रॉफिट होता है। 20% का प्रॉफिट का मतलब होता है मेरे दोस्त, 20% का मतलब होता है एक बटा पांच, यानी कि पांच का चीज हमने बेचा कितने में, हमने बेचा कितने में मेरे दोस्त, तो आप बोलोगे सर छह में। अब हमारे क्वेश्चन में क्या दे रखा है, 390 में बेचे हैं, 390 में बेचे हैं, जबकि हम बेचे कितना में, छह में, तो छह का वैल्यू है कितना, 390। एक का वैल्यू निकालो, छह छक्का छत्तीस, छह छक्का छत्तीस, बचा कितना तीन, और छह पचे तीन सौ। एक का वैल्यू कितना है, एक का वैल्यू कितना है, एक का वैल्यू है गया पैंसठ। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है cost price. Cost price ratio में कितना है पांच, पांच, एक का मान कितना है पैंसठ, तो पांच का मान कितना होगा पैंसठ पचे तीन सौ पच्चीस रुपया।
यानी यहां पर जो कॉस्ट प्राइस होगा वो तीन सौ पच्चीस रुपया होगा प्यारे मित्र, यानी कि option number B will be the right answer of this question. जल्दी से Comment Box में Type करके बताइए कि कितने लोगों का ऑप्शन नंबर बी सही आंसर आ रहा था, और ये बताओ कि मजा आ रहा है कि तुम्हें नहीं। जल्दी जल्दी से Comment Box में Type करके मुझे बताओ मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले बिहार के युवा नौजवान साथी जो बिहार पुलिस, बिहार दरोगा और बिहार के अन्य एग्जामों को निकालना चाहते हैं, उसके लिए मैं स्पेशल मैथ प्रैक्टिस सेट लेके आया हूं। और जब तक एग्जाम नहीं होगी तब तक मैं छोड़ूंगा नहीं बेटा। हजार करवा दूं, दो हजार करवा दूं, दस हजार क्वेश्चन करवा दूं, ये फर्क नहीं पड़ता मुझे, लेकिन तुम्हें रिजल्ट दिला के रखूंगा। यह है मेरा वादा, क्योंकि मैं अक्सर पढ़ाता हूं तुम्हें पहले से ज्यादा। तो क्वेश्चन नंबर तीन का option number B right answer होगा, और जितने लोगों का सही आंसर आया है Comment Box में Type करके बता दीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर चार लेते हैं और देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। लिखा है कि on selling an article for rupees five sixty one there is a loss of seven percent, the cost price of that article is. छह सौ इक्यानवे रुपया में एक वस्तु को बेचने पर सात परसेंट की हानि होती है, तो वस्तु का लागत मूल्य ज्ञात करिए। जल्दी से बताइए लागत मूल्य क्या होगा। देखिए हमसे बोला कि सात परसेंट की हानि, सात परसेंट की हानि का मतलब होता है मेरे दोस्त कि सात परसेंट की हानि का मतलब होता है सात बटा सौ, यानी कि सौ का सामान, सौ का सामान सात के लॉस में बेचोगे तो बेचोगे कितने में, तो आप बोलोगे सर नाइन्टी थ्री में बेचेंगे, नाइन्टी थ्री में बेचेंगे मेरे मित्र। लेकिन रियल में तुमने कितने में बेचा है, छह सौ इक्यावन में, यानी कि नाइन्टी थ्री का वैल्यू कितना दे रखा है, छह सौ इक्यावन। तो एक का मान कितना होगा, एक का मान सात बार में ये खत्म हो जाएगा, एक का मान कितना हो गया सात। हमें निकालना क्या है, कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस कितना है सौ, कॉस्ट प्राइस कितना है सौ, एक का मान कितना है सात, तो सौ का वैल्यू कितना मान हो जाएगा सात सौ। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा सात सौ, यानी कि option number D will be the right answer of this question. जल्दी से Comment Box में Type करके बताइए कि कितने लोगों का ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ रहा है। जल्दी जल्दी से Comment Box में Type करके बताओ बेटा, एकदम बर्बाद कर देंगे, मैथ को चुटकियों में सॉल्व कर देंगे, यह है मेरा वादा, क्योंकि मैं अक्सर बोलता हूं तुम्हें क्या कि पढ़ाता हूं पहले से ज्यादा, न रहेंगे न रहने देंगे, एकदम बर्बाद कर देंगे। किसको, बिहार पुलिस को, बिहार दरोगा को और बिहार के विभिन्न एग्जाम को। अक्सर मैं बर्बाद करता हूं और इस बार भी नहीं छोड़ूंगा, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच बताइए इसका क्या आंसर होगा। ये देखिए क्वेश्चन नंबर पांच है, क्या लिखा हुआ है कि इफ, क्या लिखा हुआ मेरे मित्र, if a vendor sells a watermelon at sixty nine rupees he makes eight percent loss, if he wants to make sixteen percent profit then at what price in should he sell. अगर कोई विक्रेता उनहत्तर रुपया में एक तरबूज को बेचता है तो उसे आठ परसेंट का नुकसान होता है। उनहत्तर रुपया में बेचने पर क्या होता है, आठ परसेंट का नुकसान होता है। तो यदि वह सोलह परसेंट मुनाफा कमाना चाहता हो तो वह तरबूज को किस कीमत पर बेचेगा? तो इसको लगा देंगे आग पानी में। चलिए इसको बर्बाद करते हैं। इसको हम लोग क्या करते हैं, बर्बाद कर देते हैं। तो बर्बाद करने के लिए क्या करेंगे मेरे दोस्त, देखो पहले वो क्या कमा रहा था, एट परसेंट का लॉस, एट परसेंट का लॉस यानी बेचेंगे कितने में, तो पहले बेचते थे हम लोग कितने में, बानवे परसेंट पे। आज हम चाहते हैं कि सोलह परसेंट का प्रॉफिट कमाए, तो आज हम कितने में बेचेंगे, तो एक सौ सोलह परसेंट में बेचेंगे मेरे दोस्त। अब मैं क्या कर लूंगा, ये था शुरू में, ये था शुरू में मेरे दोस्त, शुरू में इतना में बेचते थे और ये आज इतना में बेच रहे हैं। दोनों का क्या निकाल लो रेशियो, ये दोनों का क्या निकाल लो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले, रेशियो परसेंट से परसेंट खत्म, चार से काटो तेईस बार में, चार से काटो उनतीस बार में, है ना मेरे दोस्त। यानी पहले कितना में बेचते थे, तेईस में, जबकि रियल में कितने बेचते हैं, उनहत्तर में। यानी इस तेईस का मान, इस तेईस का मान कितना दिया हुआ है, उनहत्तर, तो एक का मान कितना होगा, तीन, एक का मान तीन होगा तो उनतीस का मान कितना होगा, सतासी रुपया। इस तरह से बनाओगे बेटा तो आपका एग्जाम निकल जाएगा। यानी आपके जवाब जो आना चाहिए वो विद इन तीस सेकंड बीस सेकंड से पहले आ जाना चाहिए। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number C will be the right answer. जल्दी से Comment Box में Type करके बताओ कि कितने लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा था। जल्दी जल्दी से बताइए, एकदम बर्बाद कर देना, न रहेंगे न रहने देंगे। बिहार पुलिस बिहार दरोगा खत्म कर देंगे इस बार, एकदम झंडा लगा देंगे, झंडा, है ना। चलिए जल्दी जल्दी से Comment Box में Type करके बताइए कि इसका कितना आंसर सही किया आप लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं और देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति को एक पंखा, एक पंखा उन्नीस सौ रुपया में बेचने पर पांच परसेंट का क्या होता है, हानि। उन्नीस सौ में बेचता है तो पांच परसेंट की हानि होती है। तो पंखे को किस कीमत पर बेचना चाहिए कि बीस परसेंट का क्या हो, लाभ हो। तो बताइए मेरे दोस्त, by selling a fan for rupees one thousand nine hundred a man has a loss of five percent, then at what price should he sell the fan to gain twenty percent profit. आइए लगाते हैं इसको आग पानी में बर्बाद कर देते हैं मेरे दोस्त। तो चलिए इसकी बर्बाद की कहानी क्या होती है, स्टार्ट। इसको क्या करेंगे, बर्बाद कर देंगे। बर्बाद करने के लिए क्या करना है, हम लोग को पता है कि पांच परसेंट लॉस होता है, पांच परसेंट लॉस होता है, इसका मतलब है कि हम बेचते कितने में है, तो आप बोलोगे सर पंचानवे परसेंट पे। आप क्या चाहते हो, आप चाहते हो कि हम बीस परसेंट का लाभ कमाएं, तो लाभ कमाओगे तो बेचोगे कितने में, एक सौ बीस परसेंट पे। तो पहले बेचते थे पंचानवे में, ये हमारा कब का है, शुरू का, शुरू को क्या बोलते हैं, इनिशियल, और ये हमारा कब का है, आज का, आज को क्या बोलते हैं, टुडे। तो पहले का सेलिंग प्राइस और आज का सेलिंग प्राइस का क्या निकाल लो, रेशियो लगा दो आग पानी में और बना दो मैं तूफानी में। परसेंट से परसेंट खत्म, यहाँ पांच से काट देंगे उन्नीस बार में, इसको पांच से काटेंगे चौबीस बार में। अब मेरे को बताओ पहले कितने में बेचते थे, उन्नीस सौ रुपया में, और यहाँ पर पहले कितने बेच रहे हैं, उन्नीस में। उन्नीस का वैल्यू कितना दे रखा है, उन्नीस सौ। तो मेरे दोस्त मेरे भाई एक का वैल्यू कितना होगा, एक सौ, एक का वैल्यू एक सौ, तो चौबीस का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे वो सर, आप बोलोगे सर चौबीस का वैल्यू होगा चौबीस गुना सौ, यानी कि दो हजार चार सौ। यानी कि हमें बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए इस चीज को आपको बेचना पड़ेगा दो हजार चार सौ में, यानी कि option number D will be the, option number B will be the right answer of this question. जल्दी जल्दी से मेरे दोस्त मेरे भाई और मुझे चाहने वाले बिहार के युवा नौजवान साथी, जल्दी जल्दी से कमेंट Comment Box में Type करके बताओ कि क्वेश्चन नंबर छह का, क्वेश्चन नंबर छह का कौन सा आंसर आपका आया।
कितने लोगों का ऑप्शन नंबर बी किया मैच, जल्दी से बताइए, एकदम लगा देंगे आग पानी में। और एक बार कमेंट करके जल्दी से बताइए कि आप लोग बिहार के किन किन जिलों से हमारा आज का जो मैथ का प्रैक्टिस सेट है वो देख पा रहे हैं मेरे मित्र, जल्दी से कमेंट करके बताइए। एकदम बर्बाद कर देंगे, सीधे बर्बाद कर देंगे, एकदम सीधे बर्बाद कर देंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सीधे लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सात लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं क्या इसका आंसर होने वाला है। चलिए देखते हैं प्यारे मित्र क्या आंसर होने वाला है। लिखा है if a wholesaler sells a tin of coffee rupees five thousand twenty eight, he faces a loss twelve percent. Now if he decides to sell it at six thirty six, देखिए जब वो 528 में बेचता था तो 12 परसेंट का क्या हुआ, 12 परसेंट का हानि हुआ। अब वो डिसाइड करता है कि हम इसे 636 में बेचेंगे, what will be the profit percent. अगर एक थोक व्यापारी 528 रुपया में कॉफी का टीन बेचता है तो उसे 12 परसेंट का क्या होता है, हानि होता है। अब बोला कि अगर हम 636 में बेचेंगे तो क्या होगा। आइए आइए चलते हैं, इसको बर्बाद करने की घड़ी आ गई है। क्या करते हैं हम लोग, तो हम लोग इसे बर्बाद करते हैं। चलिए बर्बाद कर देते हैं। बताओ पहले पहले मतलब शुरू में, शुरू में तुम कितने में बेचते थे, तो शुरू में तुम बेचता था आपको 528 में, शुरू में बेचता था 528 में। आज, आज का मतलब टुडे, आज कितने बेचते हो, तो तुम बेचोगे, आज बेच रहे हो 636 में। चलिए तो हम लोग 12 से काटते हैं इसको, बारह, इस दोनों का पहले का सेलिंग प्राइस और आज का सेलिंग प्राइस, पहले का बिक्रय मूल्य और आज का बिक्रय मूल्य का क्या निकाल लेते हैं, रेशियो। 12 से काटते हैं तो 12 चौका 48 और 12 चौका 48, 12 से काटेंगे 12 पच्चीस साठ और 12 तिया छत्तीस, यानी कि हम जो है पहले बेचते थे 44 में, आज बेच रहे हैं तिरपन में। रियल में अब बताओ 12 परसेंट की हानि हो रहा है, 12 परसेंट की हानि हो रहा है कब, जब 528 में बेचते हो तब। यानी शुरू में जब हम 528 में बेचते हैं तो 12 परसेंट की हानि होती है, यानी कि हम कितने बेचेंगे, तो आप बोलोगे सर हम तो बेचेंगे 88 परसेंट पे। इसका मतलब है 12 परसेंट लॉस का मतलब है कि हम बेचते थे कितने में, 88 परसेंट पे। तो 44 का वैल्यू 88, तो एक का वैल्यू कितना, तो एक का वैल्यू 2, तो भाई तिरपन का वैल्यू कितना, तो आप बोलोगे सर तिरपन गुना दो यानी कि 106 परसेंट, यानी आज बेचोगे 106 परसेंट पे, जिसमें से 100 परसेंट क्या होता है, तो 100 परसेंट तो आप बोलोगे सर कॉस्ट प्राइस होता है। तो बताओ कितने का लाभ हुआ, तो घटा दो, तो तुम बोलोगे सर 6 परसेंट का क्या हुआ, प्रॉफिट, 6 परसेंट का प्रॉफिट, यानी option number B will be the right answer of this question. कितने लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा था, कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए। इसका मतलब है कि आपका प्रैक्टिस करना बहुत ही मस्त, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही जिंदाबाद और बहुत ही झकास होने वाला है। जल्दी से बताइए कि क्या कितने लोगों का ऑप्शन नंबर बी मैच किया आंसर, कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ मेरे दोस्त। एकदम बर्बाद कर देंगे मैथ का, इस तरह से प्रैक्टिस सेट करोगे ना बेटा तो तुम रहोगे नहीं, एकदम सीधे नौकरी में रहोगे बेटा, इधर उधर कहीं नहीं घूमेगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं।
यह रहा क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ जो तुम्हें पढ़ाएगा पाठ, कैसे ऐसे कहता है कि एक व्यक्ति तीन सौ पचहत्तर रुपये प्रति वस्तु की दर से दो वस्तुएं बेची। तीन सौ पचहत्तर रुपया प्रति वस्तु की दर से क्या बेच रहा है, दो वस्तु बेचता है। एक वस्तु पर उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ है और दूसरी पर पच्चीस परसेंट की हानि हुई है। तो पूरे सौदे में क्या हुआ है, a man sold two articles at three seventy five each और one on one he gains twenty five percent per profit and the other in loss twenty five percent, the gain और loss percent of the whole transaction. देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, इस क्वेश्चन को चलते हैं सबसे पहले बर्बाद की घड़ी पे स्टार्ट करते हैं। इस क्वेश्चन में मेरे दोस्त क्या है, तो इस क्वेश्चन में क्या है कि सेलिंग प्राइस, यानी कि सेलिंग प्राइस क्या है मेरे दोस्त, सेम है ना, सेलिंग प्राइस भी सेम है और प्रॉफिट की परसेंट और लॉस की परसेंट भी क्या है, बराबर है। तो ऐसे क्वेश्चन में हमेशा क्या होता है, लॉस होता है। और लॉस कितने के बराबर होता है, तो जो गिवन परसेंट है, गिवन परसेंट कितना है पच्चीस, इस पच्चीस के स्क्वायर डिवाइड बाई हंड्रेड परसेंट का क्या होता है बराबर। तो पच्चीस का स्क्वायर कितना होता है छह सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस बटा सौ, छह सौ पच्चीस बटा सौ का मतलब हो गया छह पूर्णांक पच्चीस बटा चार, छह पूर्णांक पच्चीस बटा सौ। काटोगे मेरे दोस्त कितने बार में कट जाएगा, चार बार में, यानी सिक्स पूर्णांक एक बटा फोर परसेंट का क्या हो गया, सिक्स पूर्णांक वन बटा फोर परसेंट का हो गया लॉस। यानी कि option number D will be the right answer of this question. तो जब कभी भी सेलिंग प्राइस सेम हो और अगर एक जगह प्रॉफिट, एक जगह उतना ही परसेंट का प्रॉफिट और दूसरे जगह उतना ही परसेंट का लॉस, तो तुम समझ जाना कि बिजनेस में हमेशा क्या होगा, लॉस। अब लॉस पूछेगा तो कितने परसेंट का, तो बोलना दिया गया जो परसेंटेज है उसका स्क्वायर करके सौ से डिवाइड कर दो, वही तुम्हारा क्या हो गया आंसर। तो देखो क्या कर दिया, जो दिया गया परसेंट था उसका स्क्वायर करके सौ से डिवाइड कर दिया, इसको सोल्व किया, आंसर निकल के आ गया six whole one by four percent की क्या लॉस। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले बिहार के युवा नौजवान साथी, जल्दी से Comment Box के बॉक्स में टाइप करके बताओ कि क्वेश्चन नंबर आठ का क्या तुम्हारा ऑप्शन नंबर डी आया या नहीं, जल्दी से बताओ, न जाएंगे न रहने देंगे, सीधे बर्बाद कर देंगे इस बार बिहार पुलिस बिहार दरोगा को। चलिए जल्दी से Comment Box में टाइप करके बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन लेते हैं। Question number nine, question number nine में बोलता है कि a dealer sells two machines है ना at rupees twelve thousand each, one one on one it gain thirty two percent and the other losses thirty two percent. What is the profit और loss percent on the whole transaction? एक व्यापारी दो मशीनों को बारह सौ रुपये प्रति मशीन की दर से, प्रति मशीन की दर से बेचता है, यानी कि सेलिंग प्राइस क्या है समान। एक मशीन पर बत्तीस परसेंट का क्या होता है लाभ होता है तथा दूसरी पर क्या होता है बत्तीस परसेंट की हानि। तो पूरे लेन देन की प्रक्रिया में उसका लाभ या हानि प्रतिशत क्या है। देखिए अभी मैंने बताया था, है ना, अभी मैंने बताया था। चलिए सबसे पहले बर्बाद करते हैं इसको। क्या करते हैं मेरे दोस्त, तो कहोगे सर इसे करते हैं बर्बाद। तो बर्बाद करने के लिए कुछ समझना है। अभी मैंने बताया था कि जब सेलिंग प्राइस सेम हो और एक जगह के प्रॉफिट परसेंट और दूसरे जगह के लॉस परसेंट बराबर हो तो ऐसे क्वेश्चन में क्या होता है लॉस। तो लॉस होगा, यहां पर भी क्या होगा लॉस होगा। लॉस कितने का होगा, तो गिवन परसेंट का क्या स्क्वायर डिवाइड बाई हंड्रेड। तो दिया गया परसेंट कितना है बत्तीस, तो बत्तीस का स्क्वायर डिवाइड बाई हंड्रेड, जो आंसर आएगा वो किसमें आएगा परसेंट में। बत्तीस का स्क्वायर दस सौ चौबीस, एक हजार चौबीस, एक हजार चौबीस बटा हंड्रेड। अब जिसको स्क्वायर नहीं याद है वो नानी घर जाओ।
है ना मेरे दोस्त। अब इसको डिवाइड कर दोगे तो आ जाएगा 10.24%। अब बताओ यानी इतने का क्या हो जाएगा लॉस, इतने का क्या हो जाएगा लॉस, यानी 10.24% का क्या हो जाएगा लॉस, जो कि हमें कहां है ऑप्शन नंबर डी में। तो जल्दी से Comment Box में टाइप करके बताइए कि कितने लोगों का, कितने लोगों का क्वेश्चन नंबर 9 का आंसर डी आ रहा था। अगर डी आ रहा था बेटा तो तुम्हें कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बस इसी तरह से लगाते रहो आग पानी में और बनाते रहो मैथ का प्रैक्टिस सेट तूफानी में। बिहार पुलिस, बिहार दरोगा और बिहार के आने वाले जितने भी एग्जाम है बेटा सब बर्बाद कर दोगे। और बर्बाद करने की कला हम तो सिखा ही रहे, सीधे बर्बाद कर दो, न रहे न रहने देंगे, लगा देंगे आग पानी में और बना देंगे मैथ तूफानी में। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 लेते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है। देखिए यहां पर क्या लिखा हुआ है कि एक मैन सेल्स टू चेयर, कितने चेयर बेचता है, दो चेयर, और कितना बेचता है तो 120 रुपया ईच, यानी हर एक को कितने बेचता है, 120 रुपया बेचता है। By doing he gain 25% on the chair, on one chair and losses 25% on the other chair, his loss और his loss on the whole. तो बताइए उसे कितने का क्या होता है, लॉस होता है। एक व्यक्ति 120 रुपया प्रति कुर्सी की दर से दो कुर्सियां क्या करती है, बेचता है, और उससे पहली कुर्सी पर 25% की क्या होती है, लाभ होता है, तथा दूसरी कुर्सी पर 25% का क्या होती है, हानि होती है। उसकी कुल हानि ज्ञात करिए, यानी टोटल लाभ हानि हमको क्या करना है, निकालना है। आइए इसे क्या कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं, सीधे बर्बाद कर दो मेरे दोस्त, सीधे बर्बाद कर दो। ये रहा सीपी और ये रहा एसपी। अब बताओ पहले क्या हुआ, पहले 25% का प्रॉफिट हुआ, पहले 25% का प्रॉफिट हुआ। 25% का मतलब होता है 1/4, यानी 4 का चीज एक का प्रॉफिट बेचो कितने में, 5 में। दूसरे बार 25% की हानि हो गई, यानी पांच चार का चीज बेचो कितने में, 3 में। अब बताओ क्या लिखा हुआ है, हम बेचते हैं 120 रुपया ईच, यानी कि सेलिंग प्राइस सेम है। क्या तेरे क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस सेम है मेरे मित्र? तो बोलोगे सर नहीं, तो यहाँ का सेलिंग प्राइस 3 है, यहाँ का सेलिंग प्राइस 5 है, तो 5 को 3 से गुना कर दो और 3 को 5 से गुना कर दो। अब देखो सेलिंग प्राइस क्या हो गया, अब सेलिंग प्राइस मेरे दोस्त सेम हो गया, तो 4 तिया कितना हो गया 12, 5 तिया कितने हो गए 15, है ना, पांच चौका कितना हो गया 20, और तीन पचे कितना हो गया 15। जब नई भाभी आ जाए तो पुरानी से कोई मतलब नहीं है। अब बताओ पहले 12 का सामान 15 में बेचता था तो 3 का क्या होता था प्रॉफिट, अब 20 का सामान 15 में बेच रहे हो तो 5 का क्या हो रहा है लॉस। तो ओवरऑल क्या हुआ, यहाँ पर 3 रुपया कमाया, यहाँ पर 5 रुपया गवा दिया, तो अब हमेशा तुम्हें क्या हुआ, तो 2 का क्या हो गया लॉस, 2 का क्या हो गया मेरे दोस्त लॉस। अब ये बताओ तुम हर एक वस्तु को कितने बेचते हो 120 में, और यहाँ पर हर एक को कितने बेचा जा रहा है 15 में, 15 का वैल्यू 120, 15 का वैल्यू 120, तो एक का मान कितना, एक का मान 8 मेरे दोस्त। अगर एक का मान 8 है तो दो का मान कितना हो जाएगा, तो तुम बोलोगे 16 रुपया। यानी इस बिजनेस में उसे कितने का लॉस हुआ, 16 रुपये का लॉस हुआ। कितने का लॉस हुआ प्यारे मित्र, 16 रुपया का। कैसे निकाला समझ में आपको लोग को आया ना। सबसे पहले क्या कर दिए हमने, रेशियो निकाल लिया। उसके बाद बोला गया था कि 120 रुपया प्रति, ये प्रति का मतलब क्या होता है, एक हर एक को, हर एक का मतलब क्या है, सेलिंग प्राइस सेम है, तो सेलिंग प्राइस सेम नहीं था, सबसे पहले मैंने सेलिंग प्राइस को सेम कर दिया। अब देखा क्या, अब देखा यहां से क्या, अब हमने यहां से देखा कि भाई 12 रुपया का सामान था बारह रुपया का सामान था, बेच रहे हैं पंद्रह रुपया में, तो यहां से तो तीन का प्रॉफिट कमा लिए। और यहां पर क्या है, बीस का सामान बेच रहे हैं कितने में, पंद्रह में, तो यहां पर क्या हुआ, पांच का लॉस। तो सब मिलाकर क्या हुआ, दो का लॉस, सब मिलाकर हो गया दो का लॉस। और यहाँ पर हर एक चीज को, हर एक एक चीज को कितना बेचा जा रहा है, पंद्रह में, और रियल में कितना बेचा है, एक सौ बीस में, तो एक का मान कितना हो गया, आठ। अगर एक का मान आठ है तो दो का मान कितना होगा, सोलह। इस तरह से जब तुम्हारा कैलकुलेशन फास्ट होगा तो बिहार पुलिस नहीं बेटा, बिहार पुलिस के पापा, और बिहार दरोगा नहीं बेटा, बिहार दरोगा के पापा भी निकाल दोगे। तो बताओ आज का मैथ का प्रैक्टिस सेट कैसा लगा तुम्हें? अगर अच्छा लगा है तो बेटा जरूर कमेंट करना और यह भी बताना कि तुम लोग बिहार के किन किन जिलों से देख रहे हो और किसका कितना सही हुआ है। इससे मुझे यह पता चल पाएगा कि मेरे बच्चे की जो बेसिक कंसेप्ट है वो कितना क्लियर है। अगर क्लियर नहीं रहेगा तो मैं आपके लिए स्पेशल मैथ का क्लास भी लगाऊंगा, क्योंकि मैं क्या करने वाला हूं, मैं करने वाला हूं बर्बाद। तो ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में। हाँ, वीडियो को शुरू से अंत तक देखना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों को जरूर फॉरवर्ड करना। Thank you, bye bye.